स्लिमान अरून जेटली जी को उत्तम बजेट देने के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ येक ऐसा बजेट है जो गरीब को ससक्त बनाएगा, बुनियादी धाचे को और मजबुत भी बनाएगा, गती भी देगा, हर किसी की उमीदों को अउसर देगा, अर्थ तंत्र को एक नई ताकत देगा, नई मजबुती देगा, और विकास को बहुत तेजी देगा, इस बजेट में हाइवे भी बनें, आइवे भी बढ़ें, डाल के दाम से लेकर, डेटा की स्पीड तक, रेलवे के मोडनाईजेशन से लेकर के, सरल एकोनोमिक निर्मान करने की दिशा में, सिक्षा से लेकर के स्वास्थ तक, उद्यमी से लेकर के उद्योग तक, टेक्स्ट्राइल मैनिफेक्चरिंग से लेकर के टैक्स डिड़क्शन तक, हर किसी के सपने को साकार करने का ठोस कदम इस बजेट में साफ साफ नजर आता है, इस अइतियासिक बजेट के लिए वित्त मिंत्री के साथ साथ उनकी पूरी टीम भी अभिनंदन के अधिकारी है, ये बजेट देश के विकास के लिए पिछले धाई वर्स में जो कदम उठाये गए, जो फैसले ले गिया है, और भविश में और मजबूती के साथ आगे बढ़ने के इरादों के बीच, ये एक बहुत महत्वपूर कड़ी है इस बजेट को मैं देख रहा हूँ, एक अन्य महत्वपूर कदम है कि रेलवे बेजेट को जनरल बेजेट में मर्ज कर दिया गया है, इससे अब पूरे ट्रांस्पोर्ट सेक्टर उसको इंटेगरेट प्लानिंग में मदद मिलेगी, देश में परिवहन से जुड़ी आवश्यक्तों की पूर्ती में रेलवे अब अपना योगदान और बहतरीन तरीके से कर पाएगी, ये बजेट, क्रिशिक शेत्र, ग्रामिन शेत्र, सामाजिक कल्यार, इंफ्रसेक्चर, इन सभी शेत्रों में एक विशेश ध्यान आकरसित करता है, निवेश बढाने और रोजगार के नए अवसर पैदार करने की दुरुष्टी से सरकार की जो प्रतिवद्दता है, वो इस बजेट में साफ साफ नजर आती है, युई योजनाओं के लिए आवंटन में भी बहुत बरोत्री की गई है, सरकारी निवेश को मजबूती देने के लिए, रोड और रेल सेक्टर के लिए भी आवंटन में काफी भुर्द्दी की गई है, सरकार का लक्ष, दो हजार माईस तक हमारे देश के किसानों की आए, डबल करने का इरादा है, दो गुना करना है, नीतियां, एम योजनाओं, उसी प्रकार से ताई की गई है, बजेट में सबसे ज़्यादा जोर, इस बार भी किसान, गाउं, गरिप, दलीत, पीडीत, शोचीत, उन पर कैंजरीत किया है, एग्रिकल्चर, एनिबल हासमंडरी, डेरी, फिसरीज, वाटरशेड डेवलोप्मेंट, स्वच्छ भारत मीशन, यह सारे छेत्र ऐसे हैं, जो गाउं की आर्थिक स्थिती में बहुत बड़ा बढ़ाव भी लाएंगे, और ग्रामिन जीवन जीने वाले लोगों के क्वालिटी ऑफ लाइफ में भी बहुत बढ़ा बढ़ाव लाएंगे, बजेट में रोजगार बढ़ाने पर भी भरपूर जोस दिया गया है, नोकरी के लिए इन्हें अवसर पैदा करने वाले सेक्टर, इलेक्ट्रोनिक्स मैनिफेक्चरिंग, टेक्स्टाइन, उसको विशेश राची दी गई है, अज संगडिक छेत्र में काम करने वाले लोगों को संगडिक छेत्र में लाने के लिए भी व्यापप प्रावधान किये गए हैं, स्किल डवलप्मेंट, बजेट में काफी बरोत्री के गई हैं, यह हमारे देश के युगाओं को ध्यान में रख करके, और जो डेमोग्राफिक डिवीडन है, इसका भरपूर फाइदा भारत को मिले, उस पर ध्यान केंदित किया है, मात्मा गांदी, नेशनल डूरल एंप्लोमेंट गैरेंटी स्कीम, उसके लिए भी, अब तक जितना हुआ है, किसी भी वर्ष में न हुआ हो, इतना रेकोर्ड अवंटन किया गया है, बजेट में महिला कल्यार पर भी विशेश ध्यान दिया गया है, बहलाओं और बच्चों से जुड़ी योजनाओं के लिए बजेट में वृद्धि की गई है, स्वास्त और उच्चे सिख्षा के लिए भी बजेट में काफी बढ़ोत्री की गई है, आर्थिक विकास में तेजी लाने और रोजगार के नए अवसर बनाने में हाउसिंग और कंस्रक्शन सेक्टर इसकी बहुत बड़ी भूमिका है, ये बजेट ग्रामिर के साथ साथ शहरी इलाकों में भी हाउसिंग सेक्टर को मजबूती प्रदान करने वाला है, रेलवे के बजेट में एक बात पर विशेस बल दिया है और वो है रेलवे सेटी फंड, इस फंड के मदद से रेलवे सुरक्षा पर परियाप्त धन्रा से खर्च करने में मदद मिलेगी, बजेट में रेलवे और रोड इंस्वास्ट्रक्षर के कैपिटल एक्स्पेंडिशर में काफी बढ़ोत्री कर दी गई है, डिजिटल एकडामी के लिए जो कॉम्प्रिहंसिव पैकेज दिया गया है, उचसे टैक्स्ट्रोरी की संभावनाएं कम होगी, और अर्थ बवस्ता में काले धन के प्रभापर नियंत्रन संभव होगा, डिजिटल एकडामी को एक मिशन के तौर पर शुरू किये जाने से आने वाले वर्ष में, 2017-2018 में, 2500 करोड डिजिटल ट्रांजेक्शन के बड़े लक्ष को प्राप्त करने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी, हमारे वित्तमत्न जी ने कर प्राणाली में जो सुधार और संसोधन किये हैं उससे मद्यम बर्पो राहत मुलेगी, उद्योगों के स्थापना होगी, रोजगार के आउसर मिलेंगे, भेड़भाव के अउसर खत्म होंगे, और सबसे महत पुन पहलो होगा है कि नीजी निवेश को पूच्छान मिलेगा, बजेट में व्यक्तिकत इंकम टैस्क कम करने की गोश्रां, देश के मद्यमबर को ज़्यादा सपर्स करती हैं, बड़ी महत पुन है, दोस प्रतीशत से एकदम पांच प्रतीशत कर देना बड़ा सहस्पूर निड़ने हैं, करिप-करिप हिंदुस्तान के अधित्तम करदाताओं को, इससे बहुत बड़ा लाब होने वाला है, अपने देखावागा बजेज में, काले धन और गुष्ठाचार के खिलाब मेरी लड़ाई नेरंतर चल रही है, पॉलिटिकल फंडिंग की चर्चा हमारे देश में बहुत होती रही है, राजलितिक दल्व हमेशा चर्चा के घेरे बे रहे हैं, चुनाव के अंदर डोनेशन एकत्र करने की नई योजना भी, वित्तमंत्री जी ने देश के आशा, आकांशा और काले धन की खिलाब के लड़ाई के अनुरूप आज प्रस्तूत की है, देश के छोटे और मद्दम उद्योग, नोकरी के नए अउसर परदा करने के सबसे बड़े सुरूत है, इन उद्योगों की पुरानी माँग रही है कि ग्लोबल कॉम्पेटिशन में, वैस्विक स्तर पर मुकाबला करने में उनको कठिनाई आ रही है, अगर इसके लिए टेस्ट कम किया जाएं, तो हमारे लबूत्योग, जो की करीब करीब 90 परतिशत से जाता है देश में, और इसलिए सरकार ने छोटे-छोटे उद्योगों को और उसमें परिभाशा में बढ़लाव करके, उनके दाइरे को भी बढ़ाया है, और टेक्स को भी 30 परतिशत से घटा करके 25 परतिशत कर दिया है, यानि देश के उद्योग जगत के 90 परतिशत से जादा लोग इसका लाब ले पाएंगे, ये फैसला मुझे विश्वास है कि देश के छोटे उद्योगों को ग्लोबली कॉम्पुटेटिव बनने में बहुत बड़ी मदद करेगा, ये बजेट देश के विकास के लिए एक मजबूत कदम है, इस बजेट से रोजगार के नए अवसर पहता होंगे, सम्पून आर्थिक विकास में मदद मिलेगी, किसानों की आमदनी बढ़ाने में ये पूरक होगा, नागरिकों को, उनकी क्वालिटी ओफ लाइफ को ध्यान में रखते हुए, शिक्षा, स्वास्त, आवास, ये सारी चीजों में अधिक अच्छी सुविधाई की सर्भावना बढ़ेगी, और बिना विक्तिय घाटा बढ़ाएं, देश के मद्दमबर के पास, उसकी खरिच सकती बढ़ें, उसके जेब में ज़्याना पैसे आएं, उस दिशा में प्रयास है, एक प्रकार से ये बजेट हमारा देश जो बदल रहा है, उसको और अधिक तीजी से बदलने का प्रयास, एक प्रकार चे हमारे सप्रों से जुड़ा हुआ हमारे संकल्पों से जुड़ा हुआ ये बजेट एक प्रकार चे हमारा फ्यूचर है हमारी नई पीडी का फ्यूचर है हमारे किसान का फ्यूचर है और जिए मैं फ्यूचर कहता हूँ तब उसका मेरा मन में एक मीनिंग है एप से फार्बर्स किसामों के लिए यू से अंडर प्रिविलेज दलीद, पीडीद, सोसीद, बंचीद, महिला उनके लिए टी से टांसपरंसी फारदर्शिता टेकनलोजिकल अपग्रेडेशन आदुनिक भारत बनाने का सपना यू से अर्बन रिजुमेनेशन सहरी विकास के लिए और आर से रूरल डेवलोप्मेंट ग्रामिनी विकास के लिए और यू से नव जबानों के लिए एंप्लोईमेंट उद्योग साहसिकों के लिए एंट्रपिलर्शिप एंप्लोईमेंट नए रोजगार को बढ़ावा देने के लिए नव जबान उद्यवियों को बढ़ावा देने के लिए मैं इस बजेट के लिए इस फ्यूचर को पस्तूत करते हुए वित्नमंत्रीजी को फिर से एक बार बढ़ाई देता हूँ और देश वासियों को उनके सपने साकार करने की दिशा में ये बजेट एक बहुत बड़ी सहाईव यवस्ता है जो देश को आगे भी बढ़ाएगा विकास की नए हुचाईयों को पार करेगा और देश में एक नया विश्वास का माहूल बनाने में ये बजेट बहुत ही उपकारख होगा ऐसा मेरा पूरा विश्वास है फिर एक बार वित्नमंत्री को वित्नमंत्राले को उनके पूरी टीम को रजए से बहुत बहुत बढ़ाई